देखिए, पूरी जनता ये कह रही, न दूरी है न खाई है, Modi हमारा भाई है।
उत्तर प्रदेश का माहौल ये है कि हर आदमी भारतीय जनता पार्टी से प्रेरित है, भारतीय जनता पार्टी की नीतियों से संतुष्ट है और पूर्ण रूप से जो है भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में, फेवर में वोट करेगा।
आज उनकी जो भी गलतियां की है उसकी देन है कि नर, माननीय नरेंद्र Modi जी सरकार में आए और जनता के बीच में गए, जनता ने विश्वास दिलाया।
आज यहाँ की जनता जो है सुशासन में रह रही है, यहाँ की जनता जो है भ्रष्टाचारियों से मुक्त हो रही है, गुंडाइयों से मुक्त हुई है। आज यहाँ की जनता जो है सुरक्षित महसूस कर रही है।
कुछ नहीं है यार, सत्तर साल से न्याय तो कर रहे हैं ये।
आज ये जो आंसू पोंछने का काम करते हैं, जनता इनको 24 में आंसू आ, आ, रुलाएगी और इनका आंसू पोंछने का कोई नहीं मिलेगा। जिस तरह से इनकी सीटें एक भी नहीं आने वाली।
नमस्कार, 2024 चुनाव की जब चर्चा करते हैं तो पहले फेज का अब मतदान जो समय है वो सिर्फ लगभग दो हफ्ते के आसपास का पड़ गया है। सभी पार्टियां जोश खरोश के साथ में अपने उम्मीदवार के पक्ष में जनता के बीच में जा रही हैं और चुनावी वायदे अब खोल रही हैं। वो पक्ष में मतदान करने की बातों को लेकर के विपक्ष सत्ता पक्ष पे आक्रमण कर रहा है तो वहीं सत्ता पक्ष विपक्ष पे आक्रमण करता है। कभी संविधान हटाने की बात congress करने वाली वो खुद कहती है अपने मैनिफेस्टो में कि भाई हम आएंगे अगर सरकार में ना तो हम खुद इतनी इतनी जगहों पे संविधान में संशोधन करेंगे। जनता जनार्दन जुड़ने की कोशिश।
देखिए, पूरी जनता ये कह रही, न दूरी है न खाई है, Modi हमारा भाई है। ये जो आप एक चमक देख रहे हैं आज हिंदुस्तान में, नई ऊर्जा जो आप देख रहे हैं, जनता के अंदर जो एक नई ऊर्जा पैदा हो रही है, इस सब का श्रेय Modi जी को जाता है।
हाँ। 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 हाँ।
आज यहाँ की जनता जो है सुशासन में रह रही है, यहाँ की जनता जो है भ्रष्टाचारियों से मुक्त हो रही है, गुंडाइयों से मुक्त हुई है। आज यहाँ की जनता जो है सुरक्षित महसूस कर रही है, उसको आवास मिला है, उसको फ्री में राशन मिला हुआ है, फ्री में आयुष्मान कार्ड मिला है, रोटी कपड़ा मकान मिल रहा है। यही है Modi जी का नया भारत। भ्रष्टाचारी मुक्त हो गया है, उनके ऊपर छापे पड़ रहे हैं, वो खुद डरे हुए हैं।
कह रहे क्या एक ही तरफ भ्रष्टाचार है क्या, दूसरी तरफ नहीं है? हाँ?
जो सत्तर सालों तक रहे वही तो करेंगे भ्रष्टाचारी।
हाँ।
जो सत्तर सालों तक हिंदुस्तान को लूटा, इस भारत को लूटा, उन्हीं के ऊपर तो छापे पड़ेंगे। और देख रहे हैं आप, कहीं से तीन हज़ार करोड़ निकल रहा है, कहीं से दो हज़ार करोड़ निकल रहा है, कहीं से कुछ निकल रहा है। सत्यता है ना इस बात की। तो ये जो विपक्ष है ये डरा हुआ है, ये सहमा हुआ है, ये जानता है हमारे पास भ्रष्टाचार के जो आरोप हैं हम पर सत्य हो रहे हैं, इसलिए डर गया है। और मैं ये मानता हूँ इस बार जो है विपक्ष मुक्त भारत होगा, नरेंद्र Modi का नया भारत कायम होगा।
नया भारत होगा। लेकिन एक बात बताइए, बार बार ये कहा जा रहा है, कह रहे कह रहे मुख्तार अंसारी के साथ जो हुआ, Akhilesh yadav भी कल गए थे, उनका भी तो भाषण आपने सुना ही होगा, क्या कह रहे हैं?
देखिए समा
कह रहे परिवार के लोगों ने स्वतंत्रता दिलाई थी, मजाक नहीं है।
देखिए समाजवादी पार्टी के जो मुखिया हैं वो समाप्तवादी पार्टी हो गई है।
हाँ। हाँ।
वो भले ही आंसू पोंछते हैं, लेकिन ये यहाँ की जनता जानती है, हिंदुस्तान जानता है कि वो कितने बड़े अपराधी थे, उनके ऊपर कौन-कौन से एक्ट लगे हुए थे। आज ये जो आंसू पोंछने का काम करते हैं, जनता इनको 24 में आंसू आ, आ, रुलाएगी और इनका आंसू पोंछने का कोई नहीं मिलेगा। जिस तरह से इनकी सीटें एक भी नहीं आने वाली हैं।
समाजवाद जो है, असली समाजवाद, वो समाजवादी भी दिख रहा है, सबके हक की बात करते हैं।
अरे कहाँ समाजवादी पार्टी है, अब तो वो समाजवादी पार्टी है। आप समाजवादी पार्टी क्यों लिए फिर रहे हैं? वो समाप्त हो गई है, कहाँ है उसका नामो निशान?
कह रहे हैं वो सेपरेशन।
इस बार इस बार उनकी एक भी सीटें नहीं आने वाली हैं और यहाँ की जनता जो है उनका ये परिवारवाद मिटाने वाली है। इस बार 24 में ये मिट के रहेंगे, ये समाप्त हो जाएंगे इस बार।
शिवपाल यादव को जानते हैं जो बड़े नेता चचा है,
वो भी हार रहे हैं।
अब तो बेटे को लड़ा रहे हैं, कह रहे कह रहे हैं आपको देना पड़ेगा, वीडियो वायरल हो रही है। कह रहे भाई साहब अगर आपने मतदान नहीं किया हमारे पक्ष में तो बाद में हिसाब होगा।
देखिए कितने बड़े गुंडे हैं।
हाँ,
मतलब बाद में हिसाब, जनता से बाद में हिसाब लेंगे। जो जनता आपको चुन के भेजती है आप उससे हिसाब लेने की बात कर रहे हैं। ये वाकई में ये डर गए हैं और ये सब समझ गए हैं कि हम बुरी तरीके से हार रहे हैं और भाजपा का कैंडिडेट जो है, भाजपा सरकार दोबारा फिर फुल बहुमत से आ रही है।
मुख्तार अंसारी को आप मसीहा नहीं मानते?
बिल्कुल नहीं मानता हूँ। जो अपराधी हो उसको आप मसीहा मानेंगे? बताइए कहाँ लिखा हुआ है, कौन से आप उसमें जी रहे हैं? किसी भ्रष्टाचारी को, किसी परिवारवादी को और किसी गुंडाई को न वो भाई हो सकता है, न वो परिवारवाद हो सकता, न वो परिवार का हो सकता है। वो गुंडा है तो गुंडा रहेगा वो।
उधर Akhilesh और राहुल दोनों साथ में।
नहीं, आप आप पीडीए की बात कर रहे हैं तो पीडीए में जो दलित एक शब्द है बीच में, तो दलितों का तो इन्होंने नाश कर दिया।
हाँ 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 किसने?
जैसे Akhilesh जी ने जैसे शपथ लिया वैसे इन्होंने आरक्षण, पदोन्नत पर आरक्षण ही ख़त्म कर दिया।
हाँ।
तो कैसे ये हो सकते हैं? पीडीए कैसे बनाए दलित इनका?
कहते हैं दलित, कह रहे दलित हमारे साथ है, यादव दलित।
अरे कैसे हो सकता है दलित उनके साथ?
हाँ, आप ये बात नहीं मानते हैं?
बिल्कुल नहीं मानता हूँ। दलित उनके साथ कैसे बताइए? आज चंद्रशेखर रावण अपना पर्चा भर दिए, अलग चुनाव लड़ रहे हैं।
हाँ। हम्म
पटेल जो है, पल्लवी पटेल, वो किनारे हो गई।
हाँ।
स्वामी प्रसाद मौर्य किनारे हो गए।
हाँ।
पीडीए कहाँ है, रह कहाँ कहाँ गया है? सिर्फ परिवार तो रहा है। यह देश में ये सिर्फ नारा दे रहे हैं पीडीए पीडीए, लेकिन इनके पास कोई भी पीडीए का व्यक्ति नहीं है।
हाँ। हाँ।
ये चुनाव अकेले लड़ रहे हैं, Rahul Gandhi लड़ रहे हैं। congress का मतलब मैं निर्दल समझता हूँ, निर्दल समझता हूँ।
निर्दल
कोई उनके पास कौन सा वोट बैंक है बताइए?
भाई साहब बड़ी पार्टी थी देश की, आज भी दूसरी बड़ी पार्टी है।
भाई भाई साहब मैं बता देना चाहता हूँ, उत्तर प्रदेश और बिहार में जब तक इंदिरा गांधी सरकार चलाई तब तक वो मुसलमान और दलित और अपर कास्ट को लेके चली और वो सरकार बनाती रही।
हाँ अंतर्राष्ट्रीय। हाँ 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 हाँ
लेकिन जब वो चली गई उसके बाद से जब मुसलमानों के साथ भी भेदभाव हुआ, दलितों के साथ भी भेदभाव हुआ, तो दलित भी आ गए का, कांशी राम जी के साथ और मुसलमान चले आए मुलायम सिंह की के साथ।
हाँ
अब उनके साथ congress का तो रह रह कौन गया, bjp के साथ अपर कास्ट है ही है। congress का मतलब निर्दल मैं समझता हूँ।
पूरे उत्तर प्रदेश में एक भी muslim को आप ढूंढ लाइए, मैं जिम्मेदारी के साथ कहता हूँ जी,
हाँ गंभीरता से, हाँ
गंभीर।
जिसके ऊपर बगैर किसी आरोप के बुलडोज़र चला हो।
हाँ। एक बात ये भी जान लीजिए, इसको भी जवाब देना पड़ेगा कि आपके गिरफ्त में, आपके प्रशासन के गिरफ्त में, और उसके बाद कोर्ट के ठीक सामने चीजों को समझने के लिए ले जाया जाता है और सजा हफ्ता ठीक है, लेकिन उसको टपका दिया जाता है।
देखिए, भ्रष्टाचारी, अपराधी, गुंडा, माफिया, देखिए इनके लिए ना कोई धर्म है, ना ज़ात है, ना ये हिंदुस्तानी है, ना भारतवासी हैं, कुछ भी हो सकता है इनके साथ।
कानून सभी रेट नहीं। हाँ हाँ अरे
ऐसे गुंडा मवालियों का आप साथ, आप मीडिया वाले साथ देंगे, बड़ा अफसोस होता है।
अरे विपक्ष कहता है ये अपने देश के नागरिक हैं, संवैधानिक पद पे बैठे हुए लोग हैं। हाँ।
विपक्ष है कहाँ? मुझे तो नहीं दिखता विपक्ष कहाँ है, कहाँ है विपक्ष?
उत्तर प्रदेश में नहीं देख रहे हैं आप आप आप, आप गांधी मैदान में नहीं सुने थे, अस्सी यहाँ से आ जाएगा, बीस वहां से, पंद्रह ये, और उसके बाद बात अलग।
मरा हुआ विपक्ष कहाँ?
हाँ हाँ
चौदह का चुनाव हुआ, Akhilesh yadav क्या कहते थे?
क्या?
चार सौ पार।
हाँ
सत्रह का चुनाव हुआ, उन्नीस का चुनाव हुआ, बाईस का चुनाव हुआ, सब में धोते चले गए, चौबीस में बिल्कुल धो जाएंगे।
हाँ हाँ हाँ। आपको ऐसा क्यों लगता है कि एक तरीके से जिस तरीके का माहौल बन रहा है, अब तो वो गठबंधन के साथ में ये कह रहे हैं कि एक प्रत्याशी है, महाबली हो जाएगा। हाँ
देखते हैं, चौबीस का चुनाव है, इंतज़ार करते हैं।
इंतजार करते हैं। क्या नाम हुआ भाई साहब आपका?
पंकज।
पंकज, क्या लगता है उत्तर प्रदेश का क्या माहौल कहता है?
उत्तर प्रदेश का माहौल ये है कि हर आदमी भारतीय जनता पार्टी से प्रेरित है, भारतीय जनता पार्टी की नीतियों से संतुष्ट है और पूर्ण रूप से जो है भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में फेवर में वोट करेगा जो है।
हाँ वोट करेगा।
जी।
विपक्ष को क्यों नहीं मौका, क्यों Rahul Gandhi को क्यों मौका नहीं देगा?
विपक्ष में कोई ऐसा मुद्दा है नहीं, चीज़ें नकारात्मकता से लबरेज हैं, इस वजह से विपक्ष के ऊपर विश्वास लोगों का, जनता का विश्वास हट चुका है।
क्या शुभ नाम हुआ भाई साहब आपका?
भाई साहब मेरा नाम अशोक चौधरी है।
चौधरी साहब, क्या लग रहा है, मूड क्या, मिजाज क्या लग रहा है? हम्म
मिजाज पूरा का पूरा भारत देश में जो है मोदीमय है और इसके सिवा कुछ नहीं है।
हाँ। हाँ
मिजाज वही है। congress ने आज तक जो राज चलाया, पहले तो मौका उन्हीं को मिला और उन्होंने जो राज चलाया, आज उनकी जो भी गलतियां की है उसकी देन है कि नर, माननीय नरेंद्र Modi जी सरकार में आए और जनता के बीच में गए, जनता ने विश्वास दिलाया और जनता के विश्वास जब हुआ तो प्रचंड बहुमत से जीत के आए।
हाँ हाँ हाँ।
दो बिल्कुल नहीं होगी भाई साहब, बिल्कुल इस बार 400 के पार होना सुनिश्चित है, क्योंकि आम जनता के पास तक भाजपा के कार्यकर्ता और भाजपा की जो नीति है और भाजपा की जो योजनाएं हैं एक एक घर तक पहुंची है, तो वो जिनके घर में पहुंची है उनको मालूम है कि हमको जो सत्तर साल में नहीं मिला आज मिल रहा है।
कह रहे हैं इस बार लेकिन छुट्टी हो जाएगी। हाँ अच्छा, क्या हाल चाल है लखनऊ का?
ठीक है, ठीक है।
हाँ? उत्तर प्रदेश में अब क्या माहौल बन रहा है इस बार?
यो Modi Yogi और क्या,
बस राहुल Akhilesh,
राहुल Akhilesh सब घर सब लोग इकट्ठा होकर चोर चोर सब इकट्ठा हो रहे हैं और क्या, और क्या।
हाँ कह रहे इनके पास कौन सा डिटर्जेंट है जो साफ हो जाता है?
इनके पास डिटर्जेंट ये है कि इनकी पार्टी में आके आदमी का डिटर्जेंट लग जाता है, वो गलत काम फिर नहीं कर सकता है।
तो कार्रवाई से विपक्ष पे रहेगा।
विपक्ष में कार्रवाई जो ओपन है, अगेंस्ट पार्टियां हैं, तो विपक्ष में अगर कोई चोरी करा है या कोई कुछ किया है गलत काम तो उसका भुगतान तो भुगतेगा ना।
अच्छा, Rahul Gandhi बार बार ये कहते हैं, Rahul Gandhi बार बार कहते हैं कि इस बार का जो चुनाव है निर्णायक रूप भूमिका निभाएगा, नहीं तो बाद में Modi जो है राजा बन के बैठ जाएंगे।
कोई भी पार्टी हो। उनको इस बात का डर है ना कि उनका खजाना खाली हो चुका, वो उनके कोई उनको जहाँ जहाँ उनकी सरकार है वहाँ वहाँ क्यों नहीं, जो यहाँ फ़ायदे देना चाहते हैं वहाँ क्यों नहीं दे रहे हैं? वहाँ दें तो आदमी समझे। कर्नाटक में उनका शासन है और वहाँ उत्तराखंड में है, तो वहाँ उनको देना चाहिए।
हाँ। हम्म। हम्म।
जो जो यहाँ बोल रहे हैं, एक लाख रुपया महिला का घोषणा करी है, तो जब करी है तो वहाँ भी दे, तो पब्लिक देखे कि हाँ भाई वहाँ भी लागू कर दिया इन्होंने।
हाँ। हाँ। कह रहे हैं ये घोषणा पत्र नहीं है, न्याय पत्र है ये।
कुछ नहीं है, क्या सत्तर साल से न्याय तो कर रहे हैं ये।
एक बार मौका दे के देख लेते हैं ना क्या है।
मौका दे के दे, देना चाहिए। हम ये नहीं कहते हैं विपक्ष को नकार में बिल्कुल ख़त्म कर देना चाहिए, विपक्ष को होना चाहिए, मजबूत होना चाहिए, लेकिन साफ सुथरी छवि होनी चाहिए।
हाँ। चलिए।
साफ सुथरी छवि हो तो विपक्ष और ताकतवर होके आएगा सामने।